मसी में भाई व बैनों को प्रभु येशु में चांती हो आज का अमरा वचन है फिलिय प्यों की बत्री उसका तीसरा भाग उसकी दसवी आयत जिसमें कहते है और में उसको और उसके मृत्युन जय की स्यामर्थे को और उसके साथ दूखों में सहभागी होने के मर्म को जानो और उसकी मृत्यु की समानता को प्राप्त करो ये है फिलिपिया 3 और 10 जिसमें से आज जो हम देखने वाले हैं वो है मैं उसको और उसके मृत्युन जय की सामर्थे को जानो पॉलोस यहाँ सामर्थिय को जानने की बात कहता है सामर्थिय हमें हर चीज के लिए सामर्थिय चाहिए होती है और हमारा सामर्थिय हमेशा दिखता भी है हमें हमारे हर रोज के कामों में सामर्थिय की जरूरत होती है सामर्थ के बिना तो कोई काम हो नहीं सकता है अगर हम इंसानी सरीर की बात करता है तो हमें सामर्थ चाहिए अगर हम मशीनों की बात करता है तो उसमें भी सामर्थ चाहिए अगर हम ट्रेन को देखते हैं तो ट्रेन में भी सामर्थ चाहिए डब्बे उसके साथ जुड़े होते उसके सारे कमपार्टमेंट एक के साथ ही जुड़े होते का चाहे कमपार्टमेंट कितने भी अच्छे हो पर जब तक एंजीन नहीं लगेगा तब तक वो चल नहीं सकेंगे वो एक जगे ही रहेंगे और एक जगे पड़े पड़े बेकार हो जाएंगे पर जब उसमें एजिन लगता है उसके आगे एजिन लगता है तब वो उसको खीच के लेके जाएगा और जो कपान्ट्मेंट थे वो कुछ काम आएंगे पेड़ पॉदों का एकजम्पल ले तो पेड़ पॉदे में हर एक डालियों पे लगे हुए थे कई डालियों पे अपने फल लगे हुए होते ये भी कहीं से अपना सामर्थ ले रहे होते ना जैसे उसकी जड़ों को देखे तो जड़े खुराक लेके वो हरे एक धहनियों में भेश दिये और उससे पत्ते बनते उससे फल आते तो उसी तरह से हमारे जीवन म में कोई सामर्थ है कि जिसकी बज़े से हम चल रहे हैं अगर सामर्थ नहीं है तो हमारा मृत्ती हो जाता है अगर टहनी कोई डाली व्रक्ष से अलग हो जाती है तो तब तो उसमें जान होती है पर कुछ दिनों के बाद हमें पता चलता है कि ये डाली जो है वो व्रक्ष से से छूट जाता है, तो थोड़ी देर तो वो चलता रहता है, क्योंकि वो ट्रेन उस स्पीड में होती है, तो थोड़ी देर तो compartment चलता रहेगा, पर कुछी देर में, थोड़ी सी देर में वो compartment रुख जाएगा, तो पता चलता है कि इसमें सामर्थय अब नहीं रही, उसी तरह से हमारे मसी जीवन में भी जब सामर्थय नहीं होती है, तब हमारा आत्मिक मृत्य हो जाता है मृत्यू मतलब हमें कोई फल नहीं आ सकता फिर, तो पॉलूस यहां पे यह कहता है, कि मैं उसको जानो और मृत्यु जाई की सामर्थय को जिस सामर्थय से प्रभु मसी जी उठे उस सामर्थय को पॉलूस यहाँ जानना चाहता है जब हम प्रभु येशु पे भरोसा करते हैं और जब हमारा नया जन्म होता है तभी ये सामर्थय हमें दी गाई होती है पर यहाँ पे उस सामर्थियों को जानने की बात पॉलूस कर रहा है अगर हम पुंदृत्तान की बात करें तो ये वो ही नहीं है कि जिसमें से लाजरस को उठाया गया था क्योंकि लाजरस तो एक दिन वापस मर गया ये है पुंदृत्तान की बात कि जिसमें जिन्दा होने के बाद एक नया शरीर मिलता है जो शरीर कभी मर नहीं सकता प्रभु येशु को जो शरीर मिला था वो वही था जो कभी नाश नहीं होगा प्रभु येशु हमें जब ले जाएंगे तब हमें भी ये शरीर मिलेगा जिसका नाश नहीं होगा जिस तरह से बॉड़ी को एक नया शरीड मिलता है उसी तरह से जब हम प्रभु येशु पे वरोसा करते है तब हमारा आंतरिक जीवन एक नया जीवन बन जाता है जो पुराने आदमी था वो मर जाता है उसके जगे वो एक नया आदमी आ जाता है कि जो नया जीवन जी रहा है नई तरह से जी रहा है नया सवबाव के साथ नई तरीके से इस बात को जितना हम जादा जानेंगे उतना हमारा और परमेश्वर के साथ जो रिलेशन है वो और जादा गहरा और ज़्यादा strong होता जाएगा हम परमेश्वर को जितना ज़्यादा जानेंगे उतना ही हमारा और उनका relation जो है वो और ज़्यादा strong हो जाएगा जैसे हम किसी unknown व्यक्ति के बारे में हमने सुना होता है पर हमारा और उसका relation नहीं होता है जितना हम उसके साथ हैं, जितना हम उसको जानते हैं, जितना हम उसके बारे में सुनते हैं वैसे वैसे हमारा उसके साथ relation develop होता जाता है, हम और मजबूत relationship में आ जाते हैं, और एक time पर ऐसा होता है कि वो relation इतना strong होता है, कि फिर हम उस relation से छुट नहीं सकते हैं, हम इतने करीब आ चुके हम इतने bonding में आ चुके होते हैं, वो relation हमारा जीवन बन जाता है, परमेश्वर के साथ हमारा इसी तरह का सबंद बन जाता है, जब हम परमेश्वर को और जादा जानते हैं, और जादा उनको समझते हैं, पॉलूस यहां कहता है कि मैं उसको जानू और उसके जी उठने की शक्ती को, पॉलूस की यही प्रात्मिक्ता है कि वो परमेश्वर को जाने, और जिस सामर्थे से उनको जिलाया गया, उस सामर्थे को वो जानना चाहता है, अगर केवल प्रभु येश्व की हमारे लिए मृत्य हुई होती, और वो जिलाय नहीं गए होते, तो बाकी लोगों में और हम में कोई फरक नहीं होता, पर हमारे परमेश्वर ने मृत्य पे जीत हासिल करी, मृत्य को हरा के, शैतान को हरा के, फिर से जिन्दा हुए, और सदा के लिए जिन्दा हुए, यही हम सबसे अलग है, और यहां ही हमें ये पता चलता है कि हमारा परमेश्वर सबसे महान है, सबसे सक्तिशाली है, जिसको मौत, शैतान या कुछ भी छू नहीं सकता, छूएगा भी तो हमारा परमेश्वर ही उसमें जीतेगा, आज प्रभु हमें भी वो सामर्थि देता है और उस सामर्थि को हमें और जानना है जिससे कि वो सामर्थ हम में द्रड हो तो प्रभु येशु को जानना वो क्या बात है आईए हम देखते हैं पुराने नियम में यर्मिया उसका नौवा भाग 23 और 24 आयत उसमें ये कहते है यहवा कहते है बुद्धिमानों को अपनी बुद्धिमानी की डिंग नहीं मानी चाहिए शक्ति शालियों को अपने बल का बखाना नहीं करना चाहिए संपति शालि को अपनी संपति की हवा नहीं बांदी चाहिए परन्तु जो गमन करे वो इस बात का गमन करे कि वो मुझे जानता है और समझता है कि मैं ही वो यहवा हूँ जो प्रत्वी पर करोणा न्याई और धर्म के काम करता है क्योंकि मैं इन्ही बातों से प्रसन नहूँ परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि अगर कोई गमन करे तो वो इस बात से गमन करे कि वो मुझे जानता है और समझता है पुरान अनियम में यहुआ ने ये वचन यर्मिया को दिया था लोग आज के जमाने में हमारी प्रत्वी पर कोई बुद्धिमान होता है या कोई शक्तिशालिय होता है या जिसके पास बहुत पैसा होता है या जो कोई बहुत सुन्दर होता है वो बड़ा आदमी होता है या उसको लोग ज़्यादा मानते है और लोग उसकी ज़्यादा सुनते है पर परमेश्वर क्या कहता है कि बुद्धिमान होना, या सुन्दर होना, या धनी होना, या शक्तिशाली होना, उससे भी जादा परमेश्वर को जानना और उनसको समझना ये बड़ी बात है, और एक वचन हम देखते हैं, यहुना सत्रा और तीन में ये कहता है, कि और अनन्जीवन ये है, कि तुम परमेश्वर को जानना ये बहुत ही आवश्यक बात है, दूसरा पित्तर एक और तीन में ये कहता है, क्योंकि उसके इश्वरिय सामर्ग ने सब कुछ जो जीवन और बक्ती के समंद रखता है, हमें उसी की पहचान के द्वारा दिया है, जिसने हमें अपनी ही महिमा और सद गुणों के अनुसार बनाया है, क्या कहते है, सब कुछ जो जीवन और बक्ती के समंद में रखा है, हमें उसी की पहचान के द्वारा दिया है, परमेश्वर की पहचान के द्वारा ही हमें जीवन और बक्ती मिलती है, उसको जानने का परमेश्वर ने हमें सामर्थ दिया है पहले यहुणना 5 और 20 में यह कहते है और यह भी जानते है कि पर्मेश्वर का पुत्र आ गया है और उसने हमें समझ दी है कि हम उस सच्चे को पहचाने और हम उसमें जो सत्य है अर्थात מה पुत्र प्रभु येशू में रहते है सच्चा परमेश्वर अनन जीवन यही है प्रभु येश्व ने हमें उसको जानने के लिए सामर्थ दी है अपनी ताकि हम उसको और जादा जाने और हम अनन जीवन को पा ले प्रभु येश्व जमीन पे इसलिए आये थे कि हम परमेश्वर को और करीब से जान पाए जीना हम और अच्छे से सीख पाए क्योंकि वो हमारा जिन्दा उदारण था परमेश्वर ने यहां आके किस तरह से जीना है वो हमें सिखाया और हम परमेश्वर की महानता को और परमेश्वर के पराकरम को हम और गहराई से समझ पाए और जदा हम क्लियर हो गए कि किस तरह से परमेश्वर हमारे लिए अपना खुद का बेटा दे सकता है किस तरह से वो हमें प्यार करता है किस दरह से उसका पराक्रम है जो ब्रत्यू के ऊपर विजय होता है ये है प्रभु येशु को जानना बाइबल हमें हर जगे इस बात का बहुत महत्व है कि हम प्रभु येशु को परमेशुर को जाने कहीं एक ही जगे नहीं परन्तु बुराने नियम या नये नियम दोनों में ये इस बात का महत्व है कि हम प्रभू को और करीब से और अच्छे से जाने तभी हम उसके सामर्थ को पा सकेंगे ये हमने करी प्रभू येशु को जानने की बात पर हम परमेश्वर को जानेंगे कैसे तो परमेश्वर को जानने के लिए हमारे पास प्रभू का वचन है उसको पढ़े हमारे पास प्रभू ने बहुत सारे सेवक दिये है उनको हम सुने जिनके द्वारा प्रभू हमसे बात करते है जिनके द्वारा वो वचनों की समझ देते, जिनके द्वारा वचन और जदा प्रकाशित होते हैं हम हमारे आसपास कितने सारे मसीही लोगों को देखते हैं जिनके जीवनों में प्रभू ने काम किया होता है उनकी गवाई को हम देखते हैं, सुनते हैं जिनके द्वारा हम समझते हैं कि परमेश्वर किस तरह से काम करते हैं, किस तरह से उनकी महानता है, परमेश्वर को हम इस तरह से जान सकते हैं, और ये तो हो गया कि हम खुझ से परमेश्वर के बचन पड़े, उनको सोने, और लोगों की गवाही के द्वारा हम परमेश्वर क जान सकते हैं, परन्तु जब हमारा उनके साथ रिष्टा कायम होगा, तभी हम और गहराई से उनको जान सकेंगे, तभी हम और जादा बारीकियों से उनको पहचान सकेंगे, सबसे पहली बात है, परमेश्वर पे विस्वास करके हम उद्दार पाए, विस्वास करें कि को की माफी मिले, हम उस पे भरोसा करें, और जो काम उसने किये हैं, उन कामों पे हम उस पे भरोसा करें, दुसरी बात है, प्रमेश्वर के साथ समय बिताए, प्रातना में समय बिताए, अकेले में समय बिताए, कोई आसपास नहीं हो, क्योंकि जब भी लोग हमारे आसपास होत जो हमारी प्रातना है होती है, जो हम वर्शिप होती है, उसके शब्द बड़े ही लिमिटेट हो जाते हैं। परंतु जब हम अकेले होंगे, परमेश्वर के साथ हम समय बिताएंगे, तब हम असीम बाते कर सकते हैं। के साथ, अपनी सुख, अपनी दुख, अपनी परिशानिया, अपनी टेंशन्स, सब कुछ हम परमेश्वर के साथ शैर कर सकते हैं, परमेश्वर खुद भी यह चाहते हैं, क्या परमेश्वर हमारे बिना बोले, हमें सब कुछ नहीं दे सकते, फिर भी परमेश्वर चाहते हैं हम प्रातना में उनके साथ रहे, उनसे बात करे, जैसा एक पिता अपने बच्चे से चाहता है कि वो उसके साथ रहे, उसके साथ बातचीत करे, उनके साथ समय बिताए, यही हमारे परमेश्वर की इच्छा है तीसरी बात ये है कि उसकी बातों को जो उसने हमें कही है उन बातों को हम करे परमेश्वर ने जो हमें कहा है वो हम करे परमेश्वर कवचन कहता है इबराहीम को पता नहीं था कि उसको कहां जाना है पर परमेश्वर ने बोला कि तुम निकल जा और परमेश्वर की बात को इब्राहिम ने माना और वो निकल गया परमेश्वर हमारे पास उसी तरह का बरोसा उसी तरह की विस्वास चाहते है जो भी परमेश्वर हमें कहता है वो बस मान ले हम यही सच्चा विश्वास है पूरी बात को समझ के उस पे सोच के फिर बात को मानना यही विश्वास नहीं है परन्तु परमेश्वर जो हमें कहता है उसको पूरी ना भी समझे फिर भी हम उस बात को फॉलो करे यही भरोसा है अभी हम देखते हैं पुन्रुत्थान का सामर्थ पॉलुस यहाँ पे कहीं पे यह नहीं कहता कि मुझे सामर्थ है और चाहिए पर पॉलुस यहाँ पे क्या कहता है कि जो सामर्थ उसको और जादा जानना चाहता है कितनी महान है उसकी शक्ती के प्रवाव के उस कारियर के अनुसार हो विस्वासियों को यह सामर्थ है पर उस सामर्थ को जानने के लिए पॉलुस यहाँ कहते हैं सामर्थ पर है क्या या इस सामर्थ उससे क्या होता है इस सामर्थ हमारे जीवन में कैसे काम करता है सबसे पहली दुल गये, रूमी 4.25 कहता है कि वो हमारे अप्रादों के लिए पकड़ाया गया और हमारे धर्मी ठहराने के लिए जिलाया भी गया हमारे पापों के कारण हमारे पापों से जुडाने के कारण उनको मारा गया और हमारे ही लिए क्योंकि हम धर्मी हो सके इसके लिए परमेश्वर को जिलाया गया वो हमारे पापो के बदले में बली हो गया कि जिससे हमें माफी मिले तो ये सामर्थ हमें पापो से माफी देता है दूसरी बात ये है कि पापो के उपर हमें विज़े देता है उसके जिन्दा होने के द्वारा शैतान को हराया गया शैतान समझता होगा कि उनको बली होने से वो जीत गया परन्तु नहीं उनके जिदा होदें के द्वारा परमेश्वर ने सैतान को हरा दिया वैसे ही वो सामर्थ हमें भी मिलती है कि हम अमारे पापों के उपर विजी हो सके पुराना जो भी था वो सब कुछ मर गया है अब नया मनोश्य है, नय लोग है, नई तरीके से जीते, नय मन के साथ पहले तो हम शैतान के दास थे, जो वो कहता था वो ही हम मानते थे हम हमारी मर्जे से कुछ नहीं कर सकते थे, हम बड़े ही कमजोर थे कि शैतान के नीचे हम दबे हुए थे परन्तु इस पुनृत्थान के सामर्थे के द्वारा परमेश्वर ने हमें उस सामर्थे दिये कि हम हमारी सारी ही बुरी आदतों से, सारी ही हमारी कमजोरियों से, सारी ही हमारे जगत के आकरशनों से, सारी ही बुरी शंगती से हम विजयी पा सकते हैं ये है पुनुरुत्थान का सामर्थ्य, जिसके द्वारा हमें सब कुछ नया हो जाता है, और हम शैतान को हरा के उसके उपर हो जाते हैं, क्योंकि परमेश्वर हमसे यही चाहते हैं, तीसरी बात है, हम उसके सेवक ठहरते हैं, क्योंकि हम परमेश्वर का उजाला है, हम परमेश्में जाओ और सब को मेरी बात बताओ ये हग उन्होंने जिन्दा होने से उसके पुनुरुद्धान से ये सामर्थ हमें दिया है जो काम परमेश्वर ने हमें सौपा है उसके लिए वो हमें अपनी सामर्थ देते है देखिए दूसरा करंधिये 5.1920 में ये बात हमें जानने मिलती है अर्थात परमेश्वर ने मसी में हुक कर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया और उनके अपरादों के दोश उन पर नहीं लगाए और उसने मेल मिलाप का वचन हमें सौप दिया सो हम मसी के राजदूत है मानो परमेश्वर हमारे दौरा समझाता है हम मसी की और से निवेदन करते है कि परमेश्वर के साथ मेल मिलाप कर लो हम क्या है हम है मसी के राजदूत परमेश्वर के मेसेंजर से और परमेश्वर हमें इस काम के लिए सामर्थ देते है हम तो बहु हम कभी नहीं का सकते मच्छवारों के द्वारा प्रभू ने पूरी जगत में अपनी सूसमाचार पहलाया जो पॉलूस परमेश्वर का वैरी था जो उनके अगेंस्ट था जो प्रभू येशु को और उनके फॉलोवर्स को परिशान करते थे उसी पॉलूस के लिए परमेश्वर को फैलाना बहुत ही मुश्किल था परन्तु प्रभू ने उसी के द्वारा ये काम करवाया और बहुत गजब का काम करवाया ये है पुन्दुट्थान का सामर्थी चौथी बात हम देखते हैं उसने अपने जैसे होने के लिए हमें ये सामर्थी दिया है परमेश्वर चाहते है कि जैसे वो थे उसी तरह हम भी बन जाएं हम उसके स्वरूप में डलते जाएं जिस तरह से वो जिन्दा हुए उसी तरह से हम भी नया जीवन पाएंगे नया शरीड पाएंगे और जिन्दा होएंगे हम मर जाएंगे पर ये हमारी लिए एक नया द्वार है परमेश्वर तक पहुँचने का तो मृत्यू से हमें डर नहीं है क्योंकि मृत्यू तो वो रास्ता है जो हमें परमेश्वर तक लेके जाता है हम ये पापो की माफी मिलती है उसके बाद हमें पापो में नहीं रहना है हम तो उसमें से निकल के हम एक नया जीवन लेकी निकलते हैं और प्रभु येश्व के तरह हम जीते हैं हमारे जीवन से प्रभु येश्व ही दिखना चाहिए दूसरा करंथियत 3.18 कहता है कि परन्तु जब हम सब के उगाड़े चैरे से प्रभू का प्रताप इस प्रकार प्रगट होता है जिस प्रकार दर्पन में तो प्रभू के द्वारा जो आत्मा है हम उसी तेजस्वी रूप में अंश अंश करके बलते जाते हैं हम प्रभू की महीमा में बदलते जाते हैं दीरे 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 हम प्रभू येशु की तरह होने लगते हैं उनकी जस तरह से थी जीवन उसी तरह का जीवन हमारा दीरे दीरे होते हैं और पांचवी बात यह है कि शैतान और उसके जगत से हम बाहर निकलाते हैं वो बाहर परमेश्वर ने उसको अती महान भी किया और उसको वो नाम दिया जो सब नामों से स्रेष्ट है हमारा प्रभु येश्व सबसे स्रेष्ट है और हमें वो सामर्थे देता है कि हम इस जगत में फसे ना रहे शैतान के चंगूल में ना रहे पलंतु इस जगत से बहार हो जाए उसके उपर हम रहे हमें जगत से डरने की जरूत नहीं है क्योंकि जगत पे शैतान पे ब्रभु येश्व ने विजई प्राप्त कर लिये वो अल्वरी जीत चुके उसको प्रभु का वचन कहता है कि आपको सापो और बिच्चु के उपर अधिकार है हमारा सामर्थ इतना पावरफुल है कि हमें कोई कुछ नहीं कर सकता क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारी तरफ खड़ा है उस वो हमें ये सामर्थ देता है कि हम प्रभु येशु के तरह हो सकते हैं पॉलुस का वचन है कि मैं प्रभु येशु को जानो और उसके जी उठने की शक्ती को पॉलुस की प्रात्मिक इच्छा थी यही इच्छा हमारी है कि हम और प्रभु येशु को जाने और करीब से उसको पहचाने और अच्छे से प्रभू येशु के साथ हम जीवन जी सके, उनके साथ चल सके और हमारा परमेश्वर के साथ हमारा सबद उस तरह से जुड़ जाए कि कभी नहीं तूट पाए, आये प्रात्म करे आये हमारे पिता, आपके अद्बूत बचन के लिए हम आपका शुक्रियादा करते हैं हमें आपके चरणों में रखिए कि जिससे प्रभू हम आपको पहचान सके, आपको समझ सकते, आपके काम को हम गहराई से देख सके प्रभू और जो सामर्थ आपने हमें रखा है, उस सामर्थ को हम और गहराई से देखे कि आपने हमारे अंदर तुंदृत्थान होने वाला सामर्थ रखा है, जो किसी भी सामर्थ से ज़्यादा स्रेष्ट है हमें वो मन दीजिए कि हम आपके चर्णों में समर्पित हो के हमारे जीवन को उडेल सके प्रभी येशु के नाम से आमे कर दो दो कर दो